असलाम अलेकुम स्टेट्स कैसे हैं आप सब हुए आप सब खेडियस से होंगे चप्ट नबर वन चाल रहा था और टॉपिक आज आपने जो पढ़ना है ऑक्सिडेशन स्टेट इस टॉपिक का चप्ट नमबर टैन फर्स्ट इयर से भी रिलेशन है क्योंकि महाँ भी हम ऑक्स आप से उसक्राइब करना सिखते हैं तो यह दो के अदर भी आप पर फिर्मेट होता है आप सांजिक पूछ लिया जाते हैं कि ऑक्सिडेशन स्टेट इस कंपाउंट के अंदर इस एलिमेंट की क्या है चला दो बहुत से सुनिए वैसे तरह ऑक्सिडेशन स्टेट को करें ड गेंडियेते हैं और इंदर आपके पास किसी भी आटम के ऊपर चाज होता है उससे हम गोलते हैं ऑच्जाशन स्टेट ऑप इसकी एक्जेंपल्व कुछ ही में दे देता हूं एक्जापल सुनने चलें ऐक्जापल देते हैं उसके बार इसको लिटेटेल से स्टेटी क्याते इग्जम्पल्स आपके पास compound विख लेते हैं, आपके पास H2O है, आपके पास NaCl है, आपके पास Cl2 है, यह आपके पास H2SO4 है, चलें यह कुछ इग्जम्पल है, अब इग्जम्पल्स को देखूं तो यहां पर आप जानते हैं, आपके पास होता है, इसकी Oxidation State होती है, वह माइनस 2 है, एक Hydrogen की 1 होती है, तो 2 है, तो multiply by 2, तो प्लस 2, माइनस 2, और कमपाउंड क्या होता है, न्यूटल होता है, Similarly, अगर सोटियंपे प्लस 1 है, तो यहां पर माइनस 1 होता है, और इस Molecular की Oxidation State क्या है, जीरो, यहां पर अग्जम्पल्स की तो यहां पर एक Hydrogen की प्लस 1 है, और क्यूंकि यहां पर 2 है, तो यह हर एटम की कुछ ना कुछ आपके पास उसके उपर कोई नपकी चार्ज है, अब वो जो चार्ज है, उसको हम बेटें हम बोल देते हैं Oxidation State, ओके हो यहां अब यहां पर एक चीज़ें में रखेगा कि अक्सर हम सोचते हैं कि Oxidation State और आपके पास जो Oxidation Number है, वो same term है, मत्तलब वो कुम ने भी कुछ ज़्यादा इसमें फर्क नहीं किया, और वैसे न समझा देता हमान लिया, आपके पास है example, Al2O3, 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 अगर मैं Al2O3 की बात करों तो यहां पे जो एक Oxidation State है, वो है Minus 2, ओके, और यहां पे जो Aluminium की Oxidation State है, वो है Plus 3, लेकिन क्योंके Oxygen यहां पे 3 हैं, तो इसको हम Multiply करेंगे 3 से, और Aluminium क्योंके यहां पे 2 हैं, हम इसको Multiply करेंगे 2 से, Now, अगर मैं यहां पे देखों के Aluminium, मैं बात करों, Aluminium के Oxidation State क्या है, वो तो 0 for 0 Plus 3 है, वो तो 0 for 0 Plus 3 है, Oxygen की, एक Oxygen की Oxidation State क्या है, वो तो 0 for 0 Minus 2 है, क्या है, तो मतलब मैं यह कहना चाहरा हूं, कि अगर मैं यहां पे बलूँ के Oxidation State of Oxygen क्या है और Oxidation State of Aluminium क्या है, तो Oxidation State क्या होती है, एक Atom के Specific Oxidation State ले एक Atom के उपर चार्ज है, देखें बैटे, जो Oxidation Number होता है, वो किसी Compound के अंदर Aluminium के पास Atom है, इसका Total, Total कितना बलूँ है, वो है आपने पास, मतलब अगर मैं यहां पे लिखना चाहूं, कि Oxidation Number of Oxygen क्या है, तो वह है, माइनस 2, multiply by 3, that is minus 6, चीक है, और अगर मैं Aluminium का Oxidation Number पूछ रहा हूं, तो इसका मतलब है, वो कितना है, Oxidation Number of Aluminium is plus 3, multiply by 2 is equal to plus 6, तो यह Oxidation Number और Oxidation State में फर्द है, अब इसको बहुर सम्जादे हैं, तो एक्जाम्पल से, like, मैं आप से कहूं, कि आप के पास बहुरा नगला है, कि Oxygen का Oxidation Number क्या है, यहां पर Oxidation State क्या है, वो सेम है, Oxidation Number minus 2 है, तो एक अटम पर Oxidation State इसकेस में यह है, अगर मैं कुछ हूं, Hydrogen की Oxidation State क्या है, कौन सी आलत में है, तो पेटे, वो माइन, plus 1 में है, वो इसके Oxidation State है, लेकर मैं कुछ हूं, Hydrogen क Oxidation Number के अच्टो के अंदर, तो वो के टोटल बताना पड़ेगा, आपको, that is multiply by 2, that will be plus 2, तो यह Oxidation Number Oxidation State में फरक है, इसको आपने जहें में रखना है, लेकिन मैं कोई इस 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 नहीं है, बहुत साइज जगा भी Oxidation Number Oxidation State, सेम भी हो सकते हैं, डिफरेंट भी हो सकत आता है, वो आपके पास क्या है, एको डिफरेंस आता है, वो आता है आपके पास Oxidation State में और Valency में, इसके पाद इसके बाद हम Oxidation State यह वो को में है उसके जानेंगे, यह थोड़ी एक्स्ट्रा पाते हैं लिएकिन पॉड़न है, वेलैंसी और Oxidation State, Oxidation State तो बता दिया, Oxid इसके बीक आइटम के ऊपर, इना Compound, वेलैंसी गया है, वेलैंसी बिटे असल में है, Combining Capacity, इसकी वैल्यू आपके पास फिक्स होती है, Combining Capacity किसी एक आइटम के दूसरे कितने आइटम के साथ मिलने की मिलनी है, That is Combining Capacity, अज़ आप डिफरेंस कहा, Oxidation State की बिटे जो वैल्यू होती है, वो आपके पास या तो प्लस में होगी, या फिर माइनस में होगी, मतलब उसमें प्लस माइनस आएगा, वो शोग करेगा, क है, है, चार्ज, विलनसी, तो Combining Capacity है, तीन से में लेंगे तो 3 है, प्लस 3 है क्या मतलब होगी, Combining Capacity है ना, तो इसको कोई चार्ज में होगी, 3 तो 3 लिकेंगे, 4 है, तो 4 लिकेंगे, मतलमान लिया, आपके पास, अगर मैं कहता हूँ, CH4 का मुल है, और एक आपके पास CCL4 क अगरान की ओल है, यहां पर Carbon की बे मैं Oxidation State पुछूँ, तो यहां पर Carbon minus 4, यह Carbon की Oxidation State है, minus 4, यहां पर plus 4 है Carbon, ठीक है न, तो यह Carbon की Oxidation State है, देखें, मैं उसके साथ plus और minus का रसाण यूज कर रहा हूँ, तो कि मैं Oxidation State बता रहा हूँ, लेकिन अगर मैं Carbon की Valency बताना च यह पर आपके पास whole number भी होती है, लेक वान टू, यह भी हो सकती है, और यह Oxidation State आपके पास है, यह Fractions के अंदर भी हो सकती है, लेकिन Valency, Valency हमेशा whole number value हो दी, Fractions ही हो सकती कभी है, समझा गी? तो यह था थोड़ा सा introduction, यह थोड़ा सा difference है, जो अक्सर जहन में सवाल आ जाते हैं, तो वो मैंने पहले clear कर दिये, ताके जहन में सवाल आनी ही, ना, तो इसको अच्छे लीके से जहन में रखेगा, अब आते हैं, कि हमारे पास बिसी तरी Oxidation State का concept है क्या, मतलब हम कैसे find क हैं, देखो मेरे पास यहां कि मैं तीन केसे में discuss करूँगा कि Oxidation State को कैसे find किया जा सकता है, या क्या होती क्या है, कैसे समझेंगा हम इसको, Case No.1, देखो मारे पास पहला Oxidation State हमें find कर नहीं पड़ सकते, आयली Compound, तो मैं यहां पर लिख रहा हूं, आयली Compound के अंदर हम Oxid Oxidation State किस तरह से find करते हैं, या हम किसी से idea लेते हैं कि Oxidation State यह ओगी, आयली Compound करना है, देखो आयली Compound ऐसे होते हैं, जो एक्टरौन के loss करने से या गेन करने से बनते हैं, आयन्स और आपसमें जूड़ जाते हैं, तो आयनी Compound के तरह अगर आप Oxidation State find करना चाहते हैं, तो कितने एलेक्ट्रौन गेन किये हैं या इतने loss किये, आपको भी यह पता है, तो आपको Oxidation State आयनी Compound के इंदर find करने की जो होती ही नहीं, वही इसकी Oxidation State है, आप जानते हैं, NACL, लाइक मैं पोर आयनी Compound करना हूं, CACL2, अब यहना पर क्या है, सोडिय में एक एलेक्ट्र करता है, कितने गेन करता है? 1, तो, सक प्लस, माइनस तो, यह इस तरह के पास को हो है, तो आयनी Compound के थे रो, नहीं है बड़ा असानलैक्ट्रौनलाओ्स और गेन 59 क caffeine कर लो, आपके पास oxidation Dan आप केस नंबर टू अगर आएंड कंपाउंड ना हो फिर आपके पास डेफिनिये सी बात है को विलिंट कंपाउंड होगा तो कंपाउंड के अदर असल में अक्सिडिशिए स्टेट पाइंड करना में आपके पास एक टास्क है और यही आपस आज के लिक्चर ने समझाना है देखो कोविलेंट कमपाउंड जो आपके पास होते हैं उनके लेक्टरॉन की शेरिंग होती है लॉस या गेंडिंग होता हां वहां पे तो सब्सर आपने कहा कि जिसने लेक्टरॉन गेंडिये उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट हो जाएगी माइनस और जिसने लेक्टरॉन लॉस क इसके oxidation state के साथ दिखेंगे plus, यहां पर किसके साथ plus और किसके साथ minus दिखेंगे, यहां पर आप एक चीज यार रखेगा, कि यहां पर प्लस माइनस वाला c है, यहां पर अपर जो नंबर है, उनका जो चार्ज है, वो decide कौन करता है, वो decide करता है, electronegativity का difference, electronegativity, difference will decide, will decide apparent charge, will decide apparent charge, देखो, एक सिंपल सी बात है, यहां पर पूझे पता है, आपको भी पता ही है, कि जो hydrogen है, इसकी electronegativity क्या होती है, 2.1, और oxygen की electronegativity बहुँ जादा होती है, यह different हो सकती है, like three point आपके पास यह होती है, तो यहां पर आप देखें, कि आपके पास कौन ज्यादा electronegativity है, oxygen के hydrogen, oxygen है, तो जो ज्यादा electronegativity बहुट है, उसकी oxidation state के साथ minus आएगा, और जो लेक्ट्र पोजिटिव होगा, उसकी निसपस, उसके साथ plus आएगा, तो आगे बात की बात है, कितना plus है, कितना minus है, तो इसकी oxygen state यहां पर minus 2 है, एक hydrogen की plus 1 है, तो multiply 2 करेंगे तो plus tubes, तो इस तरह से आपके पास ही होगा, लेकिन अगर आप इसी को, मैं example बद लेता हूं, इसी oxygen को लेकर आगा चलते हैं, मैं ले लेता हूं, OF2, अब यहां पर आपको देखें जरा, यहां पर आपके पास oxygen है, उसकी electronegativity 3.5 भी है, ओके, लेकिन fluorine की electronegativity आपके पास यहां पर 4.0, तो आप देखें, कौन जरा electronegativity है, oxygen के fluorine, तो negative किसके साथ आएगा, oxygen के साथ भी fluorine के साथ, fluorine के साथ, और positive इसके साथ, तो यहां पर एक fluorine माइनस हो आना है, तो 2 है, तो यहां पर यह प्लस 2 है, मतलब oxidation state में, negative और positive तो कोई मुश्की ले नहीं है, समझना, जो electronegativity है, उसकी oxidation state आ plus में, पहला point तो covalent compounds के अंदर यह पल्ले से बात को, इसी के अंदर रोड़े होते हैं साथ, अच्छा, एक तो यह बात होते हैं, दूसरी, अब ज़र यह बताएं के covalent compounds के अंदर, आपके पास find क्या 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 हैं, तो चलो उसको भी discuss करते हैं, अच्छा, पहला point तो क्या के groups हैं, पिंडेट्स हैं, उनके अंदर जाली सी बात है, oxidation state के कोई trend होता है, आप ज़र सुनिये ता, प्यटे एक तो आपके पास permanent compound का oxidation state होता है, oxidation state होता है, वो आपके पास, किसके equal होता है, is equal to group number, पहली condition यह है, कि वो group number के equal हो सकता है, यह condition है, कि किक है, एक चीज़ दूसरी condition, यहां तो पोविलेंट कंपाउंड के अंदर जो oxidation state होती है, वो किसके equal हो सकती है, is equal to number of electrons in outermost shell, यह इसके equal हो सकती है, एक चीज़, यह आपके है, यह किसके equal हो सकते है, यहां बैटे, तीसी condition यह है, कि oxidation state, कोविलेंट कंपाउंड के अंदर, equal हो सकती है, is equal to, is equal to number of electrons involved in bonding, यह तीन वजुहात की वज़ा से, कोविलेंट कंपाउंड की oxidation state हो सकती है, मतलब यह तो जो प्रियोडिक टेबल के अंदर इसका लुजनम पर है, वह यह oxidation state होगी, यह फिर जितने electron इसके अपर मोशल में हैं, अगर सारे यूज़ करनी हैं तो वह यह oxidation state होगी, यह oxidation state होगी, अब इसको समझने के लिए हम याद करना पड़ेगा, ड्रा करना इसको मैं रिस कर रहा हूँ, तो चलो जड़ा गोर करिएगा, आपको यह सारी बात दें पड़े अच्छे से समझ में आ जाएंगी, प्रियोडिक टेबल में चलते हैं, प्रियोडिक टेबल कैसा है, दुबारा पर याद कर बार रहे हैं आपको, आली ने की रग से परियार, बेटी मांगे, का स्पुटर बारे, यहां भी मैं फिर से वही छोड़ रहा हूं सारा, डी ब्लॉग, बी ब्लॉग होई हैं उन लिख ले, उसके बार आ जाएं, बाई अली गए, इंडिया, फाइलेंड, और इतर क्या हमने याद किया दें इसको, ससी गई, सिंध पंजाग, उसके बाद, ना, पाई, असी, साप, बोल शरीफ, और इसके बाद, ओ, जी, ओ, सर, सी, ते, पुन्नू, और जब इसको भी रेस करना पड़ेगा, उसके बाद क्या आ जाता है, फैसला बाद, से, कब, बराद, आई, अटक, और लास्टे, हीलियम, हीना, नीना, और, क्रीना तो, यह है, प्रियोटिक टेपर, इसमें, देखो, यह है, ग्रूप नमबर, वान, टू, थ्री, पोर, फाई, शी, सेवन, एट, ठीक है, लिख नहीं का, इमिटे, आपको पता है, अच्छा, अब फर्स्ट ए की, ऑक्सिदेशन स्टेट देखो, अगर यह कोवलें का पॉर् अब एलफ की बात है, यह सारे के सारा फर्स्ट है, इसके ऑक्सिदेशन स्टेट आपके पास वान ही होती है, और जो सारे का सारा बी ग्रूप है, मतलब, सेकंड ग्रूप है, इसके ऑक्सिदेशन स्टेट टूवी होती है, यह मैं ऑक्सिदेशन स्टेट रिकरा हूँ, ठीक अगर हम देके तो यह hydrogen ही case में valid है क्योंकि नीचे वाली metals है वो minus नी exist नहीं करती हाई्ट्रोजन जो है वो आपके पास plus one भी हो सकता है माइनस one भी हो सकता है example में आप तो देखेता हूँ for example आपके पास है यहां पे HCR HCR के अंदर यह plus one है और आपके पास, for example, है N, A, H, यहां के लिए माइनस वन है, तो यहां पर हाइट्रोजन जो है, माइनस वन प्लस वन हो सकता है, सिमिसरली बरिग्लियम मिगनेशिय में सारे प्लस वो होते हैं आपके पार, और सिमिसरली इधर अगर हम आएं, तो नीचे बादे सारे प्लस वो होते हैं, लेकिन अगर हम बोरॉन की बात करें, तो बोरॉन आपके पास, प्लस और माइनस तोन्हों शीन शू कर सकता है, जबहें, लिख देता हूं के ब्लस श्रीशन स्टेट और ये आपके पास, लाइस, उन्स यहिए भात कर सकता है, व्ह को मैंस ब्लस ऑक्स की एश टेक्टा है, कोई भी कर सकता है, तो इसी तरा से आके, अब यह जो मैंने बताया, यह तो फोर यह तक तो यह अपला होता है, मतलब अब यह तो फोर यहां तक तो मैंने बिटे फ्लाय होता है, यह जो मैंने आपको पताया कि अब यह जाते हैं, तो नाइट्रोजन के पास एक रेंज है, देखो नाइट्रोजन के आउट्रमोश शेल के अंदर कितने एलेक्ट्रोन हैं, कितने एलेक्ट्रोन हैं, बताओ जरा, फाइव यह से भी लोग करता है, जरा बात कर लेते हैं, नाइट्रोजन के आउट्रोजन के आपके पास, देखो जरा 1S2, 2S2, और 2P, X, 2P, Y, and 2P, Z, चार एलेक्ट्रोन, 5, 6, और 7, अब नाइट्रोजन के आउट्रमोश शेल के अंदर आपके पास एलेक्ट्रोन वैसे कितने हैं, जरा देखो कितने हैं, पाइव है ना, पांच है ना, पांच, इसकी ऑक्सिदेशन स्टेट 5 होने चाहिए थी ना, लेकिन 5 बहुत कम शोग कर कथा है, आपके पास 3 और वो किसकी वजा से, ऐन तीं ऐसे, यहां पर यह वाली चीज ऒथे लिए, और इक बांटेशन में यह वाली ऐसे, प्लस-3 और जोग करता है, ठीक्श हो करें, च्रों ऑक्सिदेशन एहां पर आपके पास 3 औक्सिदेशन स्टेट्स करते हैं, सच रह करेगा हां नाइड्रोजन सी रख 3 करता है लेकिन इससे जो नीचे वाले आपके पास अलएग यह पास व्याद से लिए आपके पास 5 और 3 कर सकते हैं प्र जाजिए पर तो किंगे इसे प्लिपने के लिए चाहिए होते हैं ऑड तो अगर मैं इसको माइनस करता हैं माइनश 3 मतलब नाइट्रोजन माइनस 3 ऑक्सिदेशन स्टेट कर सकते हैं तो मैंने भाताना था कि नीचे बालें आपके पास प्लस प्लस थरी यह प्लस फाइट यह डिफरेंट ऑक्सिदेशन स्टेट तो माइनस को दो भी कम हैं तो मतलब यह दो माइनस तू बलैंस शोगा सकता है तो अक्सीजन यहां पर आपके पास व्लैंस शोगाता है लेकि नीचे वारे शुट वह लएक सुटल्फ हो कर सकते हैं यह वह नैस शोगा सकते हैं यह इसकी है अनुतम फ्र आपके पास फॉर एक सिक्ष ग्रूप नंबर इस्क्स गया मतलब, चीरफ पहला पहला पेला वने वर आपके पास फीक्स है कि oxygen है या मायं प्लस टू भी हा उप्लस टू या दू अप्लस टू शो कार रहा है लेकिन oxygen वेरीबल भी और हो सकता है लेकिन most of the time यह माइनस टू या प्लस टू होता है बाकी तो ये माइनस 1 की हो सकता है, फार रॉकसाइट के जागे हैं तो बताना ये था कि वैसे तो ये ग्रूप नमब्र की वह थी होती है लेकिन बाद दका ये दूसरी चीज़े भी आ जाते हैं लेकिने बॉन्ड बना रहा जाता है तो ये उक्षेदेशन स्टेट 3 होगी लेकिन आपके पास यह आपके पास पिर नमबर के मताबब भी ऑक्सिडेशन स्टेट को शो कर सकते हैं तो आप इसको समझ सकते हैं तो कोबलेंट कमपाउंट के मदन हमें ये तीन चीजें देखकर अंदाला लग जाता है कि आपके पास उसकी ऑक्सिडेशन स्टेट क्या है और लास्ट पॉइंट तो केस नमबर 3 है उसके बार एंट करते हैं इसको वह आपके पास क्या है है या इसको हम नॉर्मल स्टेट भी कहते हैं अगर फ्री स्टेटर में हो तो पिल क्या अब फ्री गृटे कोई अटन फार्म मी फार्म में हो सकता है यह तो मालिकुलल scratched हम अपके पास मालिकूल मनिय देखकर तो अगर तो आपके पास कोई एक्टम फ्री स्टेट में है या आप यह मालिकुलर फॉर्म के अंदर है ठीक है आप नहीं मालिकुल है तो इन दुनों किसे से में उसकी ऑक्सिदेशल स्टेट हमेशा क्या होगी जीरो होगी ठीक है और एक्जम्पल देता हूं लाइफ आपके एक्जम्पल ओगी यहां पर आईज़ देते हैं चलो और फॉर्जम्पल आपके पास आपके पास होगी रिगेंग ना लेक्तिकी प्री स्टेट मुद किसी के साथ जूडे ही जो किसी और एक्टम के साथ तो इनकी ऑक्सिदेशन स्टेट क्या है जीरो जीरो एक्डिशन तो हमने इस तरह सिहाल दखना है कि जिसकी अलेक्रोन एक्टिप्टी ज्यादा है उसकी ऑक्सिडेशन स्टेट नेगटिव होगी और जिसकी कम है उसकी पॉसिटिव होगी प्रियॉडिक टेबल की अंदर ग्रूप नंबर के हिसाब से करम देखें पहले ग्रूप की वन है एक करें निचे वादORकि आपके पहले प्रूप नम्बर फाइड था नहों कर दो की वह सकती है और प्रूप नम्र लॉसिंफ भी हो सकती है और प्रूप नबर सिख स्कती है उसक्ति इस और प्रृइख श्रुप नमर बाजन स्टेट तर उसकी अथ हम्मौशिटर्व और ज के अंदर के अंदर के अंदर मुव करते हैं Oxidation स्टेट सेम रहती है क्योंके सब कुछ सेम है Electronic configuration से हैं लेकिन जब हम Period के अंदर मुव करते हैं तो Oxidation स्टेट में Changes आते हैं तो यह था Oxidation स्टेट का टॉपिक इसको आपने आपको समझ भीया होगा इसको बुक से पढ़ें और इसको बैटके खुद कोशिश करें तो इसको आपको इसके समझ में आ जाएगे वामो यार तके एंचालों अब नेक्स लेक्चर में मिलेंगे that will be Hydration Energy Thank you very much Allah Hafiz